Praise the Lord. आप सबको जय मसीह की। मैं परमेश्वर का धन्यवाद देता हूँ आज की सुबह दिखाने के लिए। एक और दिन परमेश्वर ने हम सबके जीवन में जोड़ दिया। हम परमेश्वर को कोटि कोटि धन्यवाद दें। एक नया संदेश लेकर मैं आपका दोस्त Pastor Raj Massey आपके सम्मुख उपस्थित हूँ। True Pearls में आज का सवाल है कि आमोस का कौन सा बेटा नबी था? आमोस का कौन सा बेटा नबी था? अगर आप जानते हैं तो कमेंट्स में लिख दीजिए, नहीं तो डिस्क्रिप्शन में आपको इसका जवाब मिल जाएगा। Praise the Lord. एक छोटी सी प्रार्थना करके आज के वचन को शुरू करेंगे। प्रभु जी, मैं धन्यवाद देता हूँ आज की सुबह दिखाने के लिए। विनती करता हूँ प्रभु जी, आज के वचन को शेयर करने मेरी मदद सहायता कर, मेरे होठों को, मेरे दिल दिमाग को छूकर ब्लेस कर, मेरी आत्मा मेरा शरीर तेरे ही कब्जे में रहे, ताकि बोलने वाला मनुष्य नहीं बल्कि तेरा आत्मा हो। जितने भी लोग इस वचन को देख रहे हैं, सुन रहे हैं, उन सब पर मैं तेरी आशीष बोलता हूँ। हर एक को आशीषित कर, हर एक की रोग बीमारी, चिंता परेशानियाँ, दुख तकलीफें, लड़ाई झगड़े, तफरके, मनमुटाव, बांझपन प्रभु जी, कर्जे और प्रभु जी बेरोजगारी, नशा, बीमारियाँ हर एक घर से दूर कर दे। अपने बच्चों को प्रभु जी आनंदित कर, उनके घर से सारी तकलीफ़ों को दूर कर प्रभु जी, और प्रभु जी अपने बच्चों के जीवन में अद्भुत और बड़े काम कर, आश्चर्य कर्म कर प्रभु, ताकि तेरे बच्चे गवाही दे सकें। धन्यवाद देता हूँ प्रभु, तूने मेरी प्रार्थना को सुन लिया। प्रभु यीशु के नाम से मांगता हूँ, आमीन। Praise the Lord. तो आज के इस वचन में आपका स्वागत है। छोटा सा वचन है और <clears throat> हम आज बात करेंगे विश्वास और भरोसे के लिए। जब हम इब्रानियों 11 अध्याय और उसके 6 पद को पढ़ते हैं तो वहाँ पर लिखा है कि परमेश्वर के पास आने वाले को विश्वास करना चाहिए कि वो है और अपने खोजने वालों को वो प्रतिफल देता है। जब हम परमेश्वर के पास आते हैं, कब आते हैं? जब हम प्रॉब्लम में होते हैं, तकलीफ़ में होते हैं, चिंता में होते हैं, बीमारी में होते हैं, ऐसी परिस्थिति में हम परमेश्वर को ढूंढते हैं, उसके पास आते हैं। लेकिन बहुत बार क्या होता है कि हम आते हैं और चले जाते हैं। हमें वहाँ बने रहना है, हमें इस बात पर विश्वास करना है कि हाँ परमेश्वर है, परमेश्वर है, और अगर मैंने इसको खोज लिया है तो आज मेरी प्रार्थना का प्रतिफल परमेश्वर मुझे ज़रूर देगा। इब्रानियों 11:6 पढ़ लीजिए, यहाँ पर ध्यान से सुनिए क्या लिखा है। लिखा है कि परमेश्वर के पास आने वाले को विश्वास करना चाहिए कि वो है, उसकी एक शख्सियत है, वो एक सामर्थी परमेश्वर है, वो सब कुछ करने वाला प्रभु है, वो मेरे और आपके जीवन को संवारने वाला, सुधारने वाला, बनाने वाला परमेश्वर है। ये बात हमें ध्यान रखनी चाहिए, क्योंकि साफ लिखा है कि परमेश्वर के पास आने वाले को विश्वास करना चाहिए कि वो है, और फिर नीचे लिखा है कि वो अपने खोजने वालों को प्रतिफल देता है। क्या प्रतिफल है?
प्रार्थना का उत्तर, इससे बड़ा प्रतिफल हमें और कुछ चाहिए भी नहीं। प्रार्थना का उत्तर मिल जाना, परमेश्वर के पास आने का मतलब है प्रार्थना में उससे मिलना, और प्रतिफल का मतलब है हमारी प्रार्थना का जवाब मिल जाना। हम कोई भी प्रार्थना करें, संसारिक चीज़ों के लिए नहीं कि मुझे ये चाहिए वो चाहिए, नहीं, वो तो सब हमारा है। हमें ये प्रार्थना करनी चाहिए कि प्रभु मेरी तकलीफ़ें, मेरी दुख, मेरी परेशानियों को दूर कर, मैं आत्मिक उन्नति चाहता हूँ, आत्मिक उन्नति चाहती हूँ, और मुझे अपने में आगे बढ़ा, मुझे आत्मिक जीवन दे ताकि मैं इन सारी कठिनाइयों से पार हो सकूँ। और भी बहुत सारी बातें हैं जो हम प्रार्थना में परमेश्वर से मांग सकते हैं, उसके सामने रख सकते हैं आत्मिक दृष्टि से। पहली बात, विश्वास। जब हम विश्वास में पक्के हो जाते हैं तो यीशु मसीह ने क्या कहा है कि यदि तुम विश्वास करोगे और विश्वास से प्रार्थना करोगे और इस पहाड़ से कहोगे कि समुद्र में जा गिर, तो वो चला जाएगा। ये विश्वास का एक परिमाण है हमारे लिए। यीशु मसीह ने हमारे विश्वास को बढ़ाने के लिए बात कही है कि क्या करना चाहिए कि हमें विश्वास से प्रार्थना करनी चाहिए ताकि उस विश्वास के द्वारा हमारे जीवन में काम हो। लेकिन सिर्फ विश्वास से काम नहीं चलता। एक चीज़ और है जो इसके साथ जुड़ी हुई है और वो है भरोसा। हम संसार के लोगों के ऊपर भरोसा करते हैं, अपने भाई पर, अपनी बहन पर, अपनी माता पर, पिता पर, आंटी पर, अंकल पर, अपने दोस्तों पर भरोसा रखते हैं कि हाँ ये हैं जो मुसीबत में मेरे काम आ जाएगा, इसलिए मैं इनसे बन बना कर रखता हूँ, मैं इसीलिए इनसे बना कर रखती हूँ कि प्रॉब्लम में ये ज़रूर मेरे काम आएंगे। लेकिन हम इतना ही भरोसा अगर परमेश्वर पर रखें तो हम कभी भी संकट, परेशानी में, चिंता में नहीं पड़ेंगे। एक छोटा सा किस्सा आपके सामने रखना चाहता हूँ। एक व्यक्ति था जो रस्सी के सहारे पहाड़ पर चढ़ रहा था और पहाड़ पर जब पहुंचा, चोटी पर पहुंचने वाला था, इतने में रस्सी उसके हाथ से छूट गई। शाम का समय था, लुढ़कता हुआ आ रहा था तो एक हाथ में उसके रस्सी आ गई और वो रस्सी पर झूल रहा था। उसने विश्वास से पुकारा, हे प्रभु मुझे बचा। यही तो प्रार्थना है, है ना। इब्रानियों ग्यारह छः में क्या लिखा है कि परमेश्वर के पास आने वाले को विश्वास करना चाहिए कि वो है। इस व्यक्ति को आना पड़ा परमेश्वर के पास क्योंकि संकट में आ गया था, अगर गिर जाएगा तो मर जाएगा, ये जानता है। इसलिए इसने जब रस्सी को पकड़ लिया तब ये परमेश्वर के पास आया और विश्वास के साथ इसने प्रार्थना की कि हे प्रभु मुझे बचा। ये विश्वास था उसका। लेकिन भरोसा, भरोसा कब करना चाहिए हमको? अब क्या हुआ जब उसने पुकारा कि हे प्रभु मुझे बचा, तो क्या हुआ? एक आवाज़ उसको आई। उसने कहा अगर तू बचना चाहता है तो रस्सी को छोड़ दे, अगर तू बचना चाहता है तो रस्सी को छोड़ दे। इस बात पर उस व्यक्ति ने भरोसा नहीं किया। आवाज़ सुन ली परमेश्वर की, प्रार्थना कर ली, विश्वास भी किया, लेकिन भरोसा नहीं किया।
हम पढ़ते हैं भजन संहिता बासठ अध्याय और उसके आठ पद में देखिए क्या लिखा है। यहाँ लिखा है कि हे लोगों, हर समय उस पर भरोसा रखो, उससे अपने अपने मन की बातें खोल कर कहो, परमेश्वर हमारा शरण स्थान है। हर समय उस पर भरोसा रखना, अच्छा हो बुरा हो, बीमार हो भले चंगे हों, कमी घटी में हो, और चाहे हमारे पास बहुत से धन हो, कैसी भी परिस्थिति हो, कैसा भी मौका हो, हमें हर समय परमेश्वर पर भरोसा रखने का की आज्ञा यहाँ पर दी गई है। भजन संहिता बासठ अध्याय के आठ पद में लिखा है, हे लोगों, हर समय उस पर भरोसा रखो और अपने अपने मन की बातें खोल कर उससे कह दो। इसने खोल कर कहा, हे प्रभु मुझे बचा। परमेश्वर ने सुन लिया और कहा, बचना चाहता है तो रस्सी को छोड़ दे। लेकिन उसने इस बात पर भरोसा नहीं किया, वो डर गया। उसने कहा, अगर मैंने रस्सी छोड़ दी तो मैं गिर गया और मेरी हड्डी हड्डी टूट जाएगी, मैं चकनाचूर हो जाऊंगा, मैं मर जाऊंगा। परमेश्वर की बात पर भरोसा करना मेरा और आपका कर्तव्य है। ये आज्ञा का पालन है, क्योंकि वचन कहता है हर समय उस पर भरोसा रखो। उस व्यक्ति ने भरोसा नहीं रखा और वो रस्सी पकड़कर लटका रहा। शाम का समय था, धीरे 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 रात होती गई, बर्फ़ पड़नी शुरू हो गई और क्या हो गया, वो बर्फ़ में जमकर मर गया। जब सुबह वहाँ पर उसके साथियों ने आकर देखा तो वो पृथ्वी से सिर्फ इतनी इतनी दूरी पर था, इतनी दूरी पर था। अगर वो रस्सी छोड़ देता तो उसके पैर ज़मीन पर टिक जाते। उसने रस्सी नहीं छोड़ी, भरोसा नहीं किया, विश्वास तो किया लेकिन भरोसा नहीं किया। रस्सी छोड़ देता, पैर उसके ज़मीन पर टिक जाते और वो बच जाता। दोस्तों, भरोसा बहुत ज़रूरी है। बाइबल क्या बताती है परमेश्वर के ऊपर भरोसा करने वालों के लिए? देखेंगे भजन संहिता 125 अध्याय और उसका पहला पद। हम देखेंगे कि यहाँ पर परमेश्वर का वचन भरोसा करने वालों के विषय में क्या कहता है। यहाँ लिखा है कि जो यहोवा पर भरोसा रखते हैं वे सिय्योन पर्वत के समान हैं, जो टलता नहीं वरन सदा बना रहता है। हम पर्वत के समान हो जाते हैं, पहाड़ के समान हो जाते हैं, जो तहस नहस नहीं होता। जब जल प्रलय आया था, पहाड़ों को कुछ भी नहीं हुआ था, पहाड़ एज it is जस के तस ऐसी खड़े थे। वो है हमारा भरोसा। जब हम परमेश्वर के ऊपर विश्वास करते हैं दोस्तों, तो हम भरोसा भी करें कि वही है जो सब कुछ कर सकता है। अय्यूब की पुस्तक में लिखा बयालीस अध्याय उसके दूसरे पद में, मैं जानता हूँ कि तू सब कुछ कर सकता है और तेरी युक्तियों में से कोई रुक नहीं सकती। अपने हाथों को उठाकर प्रार्थना कीजिए, प्रभु मैं जानता हूँ कि तू सब कुछ कर सकता है और तेरी युक्तियों में से कोई रुक नहीं सकती प्रभु, इसलिए मेरा विश्वास तुझ पर है और मेरा भरोसा भी तुझी पर है। यीशु के नाम से मांगते हैं, आमीन।
अपने विश्वास का प्रदर्शन कीजिए, अपने भरोसे का प्रदर्शन कीजिए परमेश्वर के सामने। परमेश्वर बहुत बड़े-बड़े काम करने के लिए आज भी तैयार है। Praise the Lord. परमेश्वर इन वचनों के द्वारा हम सबको आशीष दे। यदि आज आपने कुछ नया सीखा है तो कमेंट्स में लिख दीजिएगा और इस वचन को शेयर कीजिए ताकि और भी लोग इन दोनों बातों पर ध्यान करें कि विश्वास और भरोसा दोनों एक दूसरे के पर्याय हैं, इनके बिना हमारा जीवन भी कुछ नहीं है। Praise the Lord. True Pearls में आज का सवाल है कि आमोस का कौन सा बेटा नबी था? अगर आप जानते हैं तो कमेंट्स में लिख दीजिए, नहीं तो डिस्क्रिप्शन में आपको इसका जवाब मिल जाएगा। Praise the Lord. यदि अभी तक आपने मेरे दोनों चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबाइए ताकि नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे, नया वीडियो नई जानकारी बिना व्यवधान के आपके पास पहुंच जाए। मेरे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट्स बॉक्स में आकर मुझसे ज़रूर बातचीत कीजिए। Praise the Lord. आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलूंगा एक नए संदेश के साथ एक नया वीडियो लेकर। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए, लेकिन अपना और अपनों का ख्याल रखिए और विश्वास और भरोसा दोनों परमेश्वर पर बना कर रखिए, बड़े काम होने वाले हैं। Praise the Lord.